जय श्री कृष्णा, राम राम, नमस्ते। एक बार फिर से नई वीडियो लेकर आई हूँ मैं। तो जैसा कि आपको पता है, ये Manali का माल रोड है, अगर आपने देखा होगा। बहुत ही सुहाना दिन है, धूप निकली है, ठंड बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। ठंड तो यहाँ पर सितंबर से ही होना शुरू हो जाती है काफ़ी ज़्यादा, लेकिन दिसंबर आते आते बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है। अभी तक बर्फ़ नहीं पड़ी है। और आप देखें तो टूरिस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा आया है, बहुत ज़्यादा भीड़ है। इतनी भीड़ जो होती थी पहले जून जुलाई में होती थी, लेकिन कोरोना होने में भी देख सकते हैं आपकी कितनी ज़्यादा भीड़ है। कई लोगों ने प्रिकॉशंस ले रखे हैं, लेकिन उनमें से कई हैं जो इसको सीरियस नहीं ले रहे हैं, इस बीमारी को सीरियस नहीं ले रहे हैं। तो बने रहिए मेरे साथ। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर भी करें। बहुत ही अच्छी जगह है Manali घूमने के लिए। अगर आप पहले भी आए होंगे तो आपने देखा होगा कि कितनी अच्छी जगह है ये। ये माता का मंदिर है, ये दुर्गा माता का मंदिर है, ये माल रोड में ही है। इसी के पीछे जो है बस स्टैंड है। अगर आप आते हैं तो आप इस बस स्टैंड में उतरेंगे और यहाँ से माल रोड शुरू हो जाता है। ये सामने बस स्टैंड है और ये सामने सामने जो भी हैं ये बड़े बड़े होटल्स हैं, रेस्टोरेंट हैं। आप आराम से आकर अपनी फैसिलिटी का होटल वगैरह बुक कर सकते हैं। हर फैसिलिटी इधर है। मैं यहाँ घूमने आई थी तो मैंने सोचा मैं आपको भी दिखा दूँ Manali कैसी दिखती है, Manali का माल रोड कैसा है। हिमाचल में बहुत अच्छी अच्छी जगह है घूमने के लिए, उनमें से Manali भी एक जो है फेमस टूरिज़्म प्लेस है। और Manali में बहुत ज़्यादा जगह भी हैं देखने के लिए। हडिम्बा माता का मंदिर है, मनु टेंपल है, सोलंग वैली है, साथ में आपका आ गया रोहतांग दर्रा, रोहतांग पास इधर से है, लाहौल स्पीति भी यहीं से जाते हैं। और अटल सुरंग जो बनी है वो भी यहाँ से थोड़ी आगे जाकर ही है। तो I hope आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगी होंगी। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching, have a good day, stay safe, stay healthy.